गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज अपने Bstc सेकंड ईयर के nd paper विद्यालय संस्कृति एवं प्रबंधन शिक्षक पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करते हैं। कल आपका फाइनल एग्ज़ाम है, सभी को शुभकामनाएँ। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने तैयार किए हैं पेपर के पैटर्न से, जैसे कि आपकी हेल्प हो जाए। केंद्रीय विद्यालय का संचालन किसके द्वारा किया जाता है, ये आपके छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से राष्ट्रीय पर्व कौन से हैं? अपने जल्दबाजी में जो है भूल जाते हैं कि त्यौहार को ही पर्व कर देते हैं। ध्यान दीजिए, इसमें राष्ट्रीय पर्व के बारे में बताया गया है कि राष्ट्रीय पर्व कौन सा है। तो अपने को राष्ट्रीय पर्व के बारे में, जैसे गणतंत्र दिवस है तो गणतंत्र दिवस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद जयंती कब मनाई जाती है? या आपको ये क्वेश्चन घूम के भी आ सकता है कि मेजर ध्यानचंद जयंती किस उपलक्ष्य में मनाई जाती है। तो थोड़ा सा बच्चे ध्यान रखें कि क्वेश्चन को, भाषा को समझे, क्वेश्चन बदल के भी आ सकता है। प्रार्थना सभा या समाचार पत्र प्रतिदिन कितना समय लगता है कि विद्यालय में जो प्रार्थनाएं करवाई जाती है या समाचार वाचन होता है उसमें राज्य सरकार द्वारा निर्धारित समय है, वो समय का बात कर रहे हैं। ऐसे नहीं है कि हमारे विद्यालय में इतना टाइम लगता है इतना। तो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित समय जो है प्रार्थना सभा का, वो समय हमें देना है। विद्यालय महत्वपूर्ण है। विद्यालय महत्वपूर्ण क्यों है, किस लिए है? बच्चे के व्यक्तित्व के विकास के लिए, उसके माननीय गुणों के लिए। तो इसमें है सर्वांगीण विकास के लिए। बच्चे इसमें बहुत बार गलतियां करते हैं। पहला ऑप्शन पढ़ते ही कि व्यक्तित्व का विकास होता है, तो इसमें सर्वांगीण विकास होता है। ध्यान देने योग्य बातें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्पायर अवार्ड योजना कब लागू की गई थी? ये एक प्रकार से आपके करंट का क्वेश्चन भी है कि इसमें इंस्पायर अवार्ड योजना जो कब से लागू की गई थी, या इसको ऐसे भी पूछ सकते हैं कि 2023 में इंस्पायर अवार्ड कितनी राशि मिली थी। तो इस क्वेश्चन को भी ध्यान से देखना है। माध्यमिक शिक्षा आयोग कब बनाया गया था? तो ये छोटे-छोटे क्वेश्चन आपके हैं, एक नंबर और आधे नंबर का आता है, तो इसको ध्यान से एक बार पढ़ लीजिएगा, फिर आपको जो है पेपर में गलतियां नहीं होगी। माध्यमिक शिक्षा आयोग कब बनाया गया था? ये अपने माध्यमिक शिक्षा आयोग सबको पता है, इसमें बच्चे बहुत गलतियां करते हैं, चौंसठ छियासठ लिख देते हैं। ये उन्नीस सौ बावन तिरपन में बनाया गया था, क्योंकि इसने पूछा है ये कब बनाया गया था, तो इसको ध्यान से करना है, बहुत बच्चे गलतियां करते हैं। भारतीय संविधान तैयार करने के लिए गठित संविधान के अध्यक्ष कौन है?
कि भारतीय संविधान जो हमारा तैयार किया गया था उसकी गठित कमेटी के अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है कि कौन थे। इसमें भी बच्चे गलत करते हैं, इसमें भीमराव अंबेडकर लिख देते हैं। इसमें पूछा गया है कि कमेटी के, तो राजेंद्र प्रसाद है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। विद्यालय प्रबंधन समिति के मुख्य दो उद्देश्य लिखिए, क्योंकि समिति के उद्देश्य बहुत से हैं, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन है तो आपको जो भी अच्छा लगे वो आप दो उद्देश्य जो है यहाँ दर्शायित कर सकते हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं, ये सबको पता है कि छोटा क्वेश्चन है। इसमें भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग है तो कलर लिखने हैं और कलर के नाम लिखने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आगे वाला है कि डाइट का पूरा नाम बताइए। इसमें बड़ा क्वेश्चन भी आता है क्योंकि आपकी जो Bstc या डीएलएड के नाम से जाना जाता है और राजस्थान में से अभी डीएलएड किया है तो अभी भी इसको Bstc के नाम से जाना जाता है और Bstc जो है डाइट द्वारा ही संचालित होती है। तो इसमें बड़ा क्वेश्चन भी बनता है कि डाइट के कार्य क्या हैं, डाइट का उद्देश्य क्या है और डाइट की रूपरेखा तैयार कीजिए उसके गठन के बारे में। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर पढ़कर जाना है। एक अच्छे व सफल विद्यालय कार्यालय की विशेषता बताइए कि अच्छे सफल, जैसे विद्यालय सफल क्यों होता है, उसकी रूपरेखा देनी है, उसका एक्सप्लेन करना है, कार्यों का वर्णन करना है। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता बताइए कि हमारा भारतीय संविधान जो है उसकी बहुत सी विशेषता है, उसमें से दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप दो या तीन ही विशेषताओं का जो है वर्णन करोगे, ऐसे नहीं है कि पूरा का पूरा चैप्टर। स्टूडेंट यहाँ गलतियाँ करते हैं, जो क्वेश्चन आते हैं उसको विस्तार से लिखने लग जाते हैं और शॉर्ट टाइम बचता है, एंड में बड़ा क्वेश्चन आता है तो वो पूरा नहीं कर पाते हैं। कोशिश कीजिए हर पेपर को क्वेश्चन को टच करोगे, पूरा करोगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुसंधान के अंतर्गत पर्याय कौन-कौन से तीन कार्य आते हैं। अनुसंधान, इसमें ध्यान दीजिए, रिसर्च का पूछा गया है, बच्चे यहाँ भी गलतियाँ करते हैं, क्रियात्मक अनुसंधान लिख देते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान नहीं देना, यहाँ अनुसंधान के अंतर्गत कौन-कौन से कार्य आते हैं, तीन कार्यों को देना है कि रिसर्च क्या है, रिसर्च के कार्य क्या है। नेक्स्ट, इसमें वही बड़ा क्वेश्चन भी लिया है कि प्रार्थना के उद्देश्य बताइए, प्रार्थना सभा क्यों आयोजित की जाती है, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है। और इसमें छोटा क्वेश्चन और बड़ा क्वेश्चन दोनों बन रहे हैं क्योंकि इस यूनिट से आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन जो आने हैं ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग मैंने पेपर लिया है। राष्ट्रीय मूल्य क्या है, राष्ट्रीय मूल्य क्या है कि हमारे राष्ट्र के जो मूल्य है उसकी विवेचना करनी है। सैनिक स्कूलों की प्रमुख विशेषता क्या है, सैनिक स्कूल जो है जैसे केवीएस है, उस स्कूल की विशेषताओं के बारे में हमें वर्णन करना है। नेक्स्ट, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, शैक्षिक नवाचार से क्या समझते हैं, शैक्षिक नवाचार क्या है, उसकी विशेषता।
जैसे शिक्षा के क्षेत्र में जो नवीनीकरण किया गया है उस नवीनीकरण का विस्तार से अपने को विवेचना करनी है। शिक्षक को खुले विचारों का होना चाहिए, क्यों? ये क्वेश्चन जो है अपने सब के विचार देने हैं कि शिक्षक खुले विचारों का होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि उसका ब्रॉड माइंड होगा तो ही वो विद्यार्थियों को कुछ अच्छा करवा पाएगा और नई तकनीक है वो अपने जीवन में और विद्यार्थियों पर लागू कर पाएगा। इसमें स्वयं के विचार पॉइंट बना के आप लिख सकते हो। तो ये किताब में केवल आपको इतना ही मिलेगा कि शिक्षक के खुले विचारों का होना चाहिए कि उसकी मानसिक संकीर्णता होगी तो वो बच्चों को डेवलपमेंट में उसकी भूमिका नहीं निभा पाएगा। तो उसको आप पाँच सात पॉइंट बना सकते हो कि शिक्षा के क्षेत्र में सबसे अहम भूमिका जो है शिक्षक की होती है, वो समय के साथ उसके विचार जो है परिवर्तित होने चाहिए और खुले विचारों का होगा तो विद्यार्थियों को वो दोस्त बनाकर स्टडी कराएगा तो विद्यार्थी जो है अधिक से अधिक सीखने का प्रयास करेंगे। इस तरह से आप जो है ये चार नंबर के क्वेश्चन है, इसको आप पूरी तरह से लिख सकते हो। नेक्स्ट फिर बड़ा क्वेश्चन है, मैंने आपको पहले भी कहा था कि डाइट पे बड़ा और छोटा दो क्वेश्चन आएगा ही आएगा और हर साल आता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट स्किल जो है आपकी ये यूनिट है कि जिला प्रशिक्षण संस्थान। देखिए आप ध्यान से देखिए, ऊपर पूछा गया था कि डाइट का फुल फॉर्म क्या है, पूरा नाम क्या है, और नीचे इसमें क्वेश्चन के अंदर ही इसका आंसर है कि जिला प्रशिक्षण संस्थान के कार्य, उसके क्षेत्र, उसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो इस तरह पेपर को पहले ध्यान से पढ़ना है और पूरा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 का विस्तार से वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हर साल क्वेश्चन आता है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको ऑप्शन भी मिलता है, जैसे नवोदय विद्यालय क्या है, उसकी प्रवेश प्रक्रिया क्या है, उसको समझाना है। तो इनमें से एक क्वेश्चन हर साल आता ही आता है। नेक्स्ट, पहले ऊपर आया था रिसर्च, अब जो है यहाँ पर क्रियात्मक अनुसंधान आ चुका है कि क्रियात्मक अनुसंधान क्या है, उसकी विशेषताएं, उसके उद्देश्य, उसका विवेचना कीजिए। तो ये रिसर्च के साथ साथ आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है। उस चैप्टर, उस यूनिट को भी आप अच्छी तरह से कीजिए। इस दोनों यूनिट में आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि टोटल आपका थ्योरी जो है वो सत्तर नंबर की है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद अर्थात एनसीटी से क्या तात्पर्य है, एनसीटी के कार्य, उसकी रूपरेखा, उसके क्या-क्या उद्देश्य हैं, पूरा का पूरा जो है ये आपका छः नंबर का क्वेश्चन है, तो इसको बड़े ही ध्यान से करना है। सबसे पहले तो आपको जो है एनसीटी की फुल फॉर्म देनी है और उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देनी है कि हर राइटर ने अलग-अलग समझाया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो लेके चलोगे। नेक्स्ट है नैतिक मूल्यों का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है, कि प्राइमरी सेक्शन के आप टीचर बनने जा रहे हो तो नैतिक मूल्यों का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये विद्यार्थियों को समझाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो नैतिक शिक्षा का पूरा का पूरा चैप्टर जो है इम्पोर्टेंट है। गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी, उसके मुख्य उद्देश्य क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके ऑप्शन में आपको प्रार्थना सभा से संबंधित मिल सकता है या फिर अन्य गतिविधि जैसे शैक्षिक और सहशैक्षिक क्रियाएं क्या-क्या है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पाँच यूनिट में से मैंने लिए हैं, तो आप इसको पढ़कर सत्तर नंबर का पेपर जो है बड़ी आसानी से कर सकते हो। धन्यवाद। आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ बने रहें हमारे साथ। और मेरा चैनल है usha godara के नाम से, तो आपसे अनुरोध है कि आप इसको सब्सक्राइब और लाइक शेयर कीजिए। धन्यवाद।